सुपरभाद प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब भी? अच्छे हैं ना? और अपना कारी कर रहे हैं आप लोग साथ साथ? और मुझे भेज रहे हैं? Very good! बच्चों, हिंदी की कक्षा में आज हम अपनी वर्क बुक का ये वाला पेज खोलेंगे ये है पेज संख्या 21, जब आप 21 खोलेंगे पेज नंबर, तो आपको ये वाला पेज मिलेगा, ठीक है? इसमें सबसे उपर यहाँ पर आपको दिनाग लिखनी है, दिनाग मतलब बच्चों, डेट को ही दिनाग कहते हैं, ठीक है? दिनाग, तो डेट क्या है आज? तीन अक्टूबर, यानि 03, अक्टूबर के लिए 10th मन्त होता है, और येर कौन सा है ये? 2020, ठीक है? इस तरीके से हम अपनी डेट लिखेंगे यहाँ पर, ओके? अब क्या लिखा है बच्चों ये? ओ, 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 नार, ओ, अनार, है ना, हमने पढ़ा था ना, ओ, अनार, तो यहाँ पर ओ सब्द हमें यहाँ पर दे रखा है, ओ, अक्षर, हमें यहाँ गिविन है, इस अक्षर को हम ट्रेस करेंगे, ठीक है? बहुत अच्छे से आप इस वैसे थ्री बनता है ना, वैसे बनाओगे, और लेकिन थ्री में हम यहाँ पर छोड़ देते हैं, लेकिन इसको थोड़ असा उपर की तरफ ले जाओगे, तो आपका और सुन्दर दिखेगा, यहाँ पर सीधा डंडा, और फिर सीधा डंडा, और फिर उपर की लाइन, इस तरिके से आप इसको ट्रेस करोगे अच्छी सी राइडिंग में, ठीक है, और बोल बोल के आप लिखेंगे, ठीक है, और बाकी ये जो तीन खाली जगे हैं, इसमें हम लिखेंगे अपने आप से, ठीक है, और अनार, ठीक है? ऐसे ही आपको आ, आम इसको trace करना है और यहाँ पर लिखना है ठीक है बच्चों? ऐसे ही आप ओ, अनार, आ, आम इ, इमली और इ, इक आ से लेकर इ तक बड़ी इ तक आपको यह दो पेज पूरे करने है सेकिंड पेज जो है, वो मैं आपको show कर रही हूँ यह है मारा सेकिंड पेज, छीक है? छोटी से इमली और बड़ी से एक यह दोनों पेज आपको fill करके मुझे send करने हैं, ओके बच्चों? थैंक यू, बाई